C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है कक्षा एक की गणित की ध्वनी पुस्तक आनंद मैं पाठ साथ लीना का परिवार प्रिष्ट बहत्तर लीना के परिवार का मिलना जुलना लीना अपने परिवार के साथ एक गाउं में रहती है वह अपने दादा दादी, माता पिता और एक भाई शान बोर के साथ रहती है उसके चाचा चाची और चचेरे भाई बहन उनके घर के पास रहते हैं यहाँ पर लीना के परिवार का चित्र बना हुआ है इस परिवार में लीना, लीना के माता पिता उसके दादा दादी और उसका भाई चित्र के द्वारा बताए गए है लीना स्टूल पर खड़ी है उसे लंबा दिखना बहुत पसंद है लीना के परिवार में साबसे लंबे सदस्य पर गोला लगाईए प्रिश्च तेहत्तर लीना के परिवार ने अपने परिवार के सभे सदस्यों को मिलने के लिए आमंतरित किया है यहाँ पर एक चित्र बना है जिसमें लीना के परिवार के सभी सदस्य बताए गए है आओ बात चीत करें का लीना के परिवार में कितने सदस्य हैं गा, परिवार के सबसे लंबे सदस्य पर सही का चिन लगाईए गा, परिवार के सबसे छोटे सदस्य पर टूपी बनाईए गा, वो कौन है, जो लीना के पिता से छोटा है, लेकिन लीना की मा से लंबा है अंग, आपके परिवार में सबसे लंबा कौन है और परिवार का सबसे छोटा सदसे कौन है च, आपकी कक्षा में सबसे लंबा बच्चा कौन है च, आपकी कक्षा में कितने बच्चे आपसे लंबे है प्रिष्ठ 74 यहाँ पर एक चित्र बना है चित्र में एक विद्यालय, एक दुकान और दो घर बनाए गए है सुभा का वक्त है, स्कूल की गाड़ी एक बच्चे को लिने आही रही है लीना पहाड़ी की चोटी पर एक लकड़ी के घर में रहती है क्या आप तस्वीर में उसका घर ढूंड सकते हो? चित्र को देखते हुए सही विकल्पों पर गोला लगाईए क्या उसका घर दुकान के सबसे पास या से सबसे दूर है और स्कूल के सबसे पास या से सबसे दूर है ख स्कूल दुकान के सबसे पास या से सबसे दूर है ग बच्चा स्कूल बस के सबसे पास या से सबसे दूर है अद्भुत तथ्य ये सरदार वल्लभाई पटेल की प्रत्मा है जिसे स्टैच्य ओफ यूनिटी या एक्ता की मूर्ती भी कहा जाता है ये विश्व की सबसे उन्ची प्रत्मा है और ये गुजरात मिस्थित है यहाँ पर सरदार वल्लभाई पटेल की प्रत्मा जिसे स्टैच्य ओफ यूनिटी या एक्ता की मूर्ती कहा जाता है उसका चित्र बनाया गया है प्रिष्ट 75 आओ करें जो सबसे लंबा है उस पर सही का चिन्ह लगाईए यहाँ पर तीन पैंसिले बनाई गई है इन में से जो पैंसिल सबसे जादा लंबी है उस पर निशान लगाईए ब यहाँ पर तीन लड़कियों का चित्र बनाया हुआ है इन तीनों लड़कियों में किस की चोटी सबसे लंबी है उस पर सही का चिन्ह लगाईए ख जो सबसे छोटा है उस पर सही का चिन्ह लगाईए यहाँ पर तीन प्रकार की सबसियों के चित्र दिये गए हैं जैसे भींडी, बैंगन और लौकी इन में से कौन सी सबसी आकार में सबसे चोटी है उस पर सही का चिन्ह लगाईए ब, यहाँ पर चित्र के माध्यम से तीन शिर्ट बताई गई हैं आपको सही का चिन्ह सबसे छोटी शिर्ट पर लगाना है ग, जो सबसे मोटा है उस पर सही का चिन्ह लगाईए अ, यहांपर तीन کिताबे बताई गई हैं इनमेंसे जो किताब सबसे जादा मूटी है उस पर सही का चिन लगाईए ब, यहांपर तीन डिब्बूं का चित्र बना हुआ ہے इनमेंसे आपको सही का चिन लगाकर सबसे मोटा कौन सा है ये बताना है जो सबसे पतला है उस पर सही का चिन्ह लगाईए यहाँ पर तीन प्रकार के पेड़ बने हुए है इन में से जो पेड़ सबसे जादा पतला है उस पर सही का चिन्ह लगाईए यहाँ पर तीन मुम्बत्यों का चित्र बना हुआ है आपको बताना है कि इन में से सबसे पतली मुंबती कौन सी है और उस पर सही का चिन लगाना है प्रिष्ट छे अत्तर सोचिये और बनाईए कर इससे लंबी छड़ी या बास बनाओ यहां पर एक लंबी छड़ी या बास का चित्र है आपको इस रिक्त स्थान में इससे जादा लंबी छड़ी या बास बनाना है खर इससे छोटी रसी बनाओ यहां पर एक रसी का चित्र दिया गया है साथ ही साथ एक रिक्त स्थान भी है आपको रिक्त स्थान में दी गई रसी के चित्र से छोटी रसी बनानी है सोचिये और बनाईये यहाँ पर दो चित्र दिये गाए है इन दोनों ही चित्रों में एक दादी और पोती आपस में बात करते दिखाए गाए है दादी कहती है यह तैयार है दूसरे चित्र में दादी दुबारा कहती है चोटी वस्तूओं को नापने के लिए उंगलियों का उपयोग कर सकते हैं दादी हाथ से नाप कर अपनी पोती को बता रही है कि इसकी लंबाई कितने हाथ लंबी या कितने बालिष्ट लंबी है गर, चित्रा अपने हाथ या बालिष्ट का उप्योग करके कौपी, पैंसिल, छड़ी मेज की लंबाई का भी पता लगाना चाहती है यहाँ पर चार चित्र दिये गए हैं यह चित्र हैं कौपी, पैंसिल, छड़ी और मेज के प्रिष्ट सततर सूचो और लिखो क, मेरी मेज, रिक्त स्थान, हाथ बालिष्ट लंबी है क, मेरा बैग, रिक्त स्थान, हाथ या बालिष्ट लंबा है ग, मेरी कक्षा का ब्लैक बोड, रिक्त स्थान, हाथ या बालिष्ट लंबा है घर, मेरी गनित की पुस्तक, रिक्त स्थान, हाथ या बालिष्ट लंबी है अंगर, मेरी बाह, रिक्त स्थान, हाथ या बालिष्ट लंबी है चर, मेरे मित्र की बाह, रिक्त स्थान, हाथ या बालिष्ट लंबी है क्या चित्रा इन सभी वस्तों के लंबाई ग्याद करने के लिए अपने हाथ या बालिष्ट का उप्योग कर सकती है पता करो कि इन में से कौन सी वस्तों एक हाथ या बालिष्ट से कम है इन वस्तों की लंबाई का पता लगाने के लिए, क्या हम उंगलियां उप्योग करेंगे? यहाँ पर आठ चित्र बने हुए हैं, यह चित्र हैं एक रसी का, एक होकी स्टिक का, एक क्रिकेट बाट, एक बच्चा जो लकडी के साथ खेल रहा है, एक पैन, एक रब, एक पुस्तक और एक मेज का, और आपको यह पता करना है कि इन में से एक हाथ या बालिष्ट से कम कौ प्रिष्ट 78 पाहिनी ओर की सूची में वस्तुएं दी गई हैं, यह वस्तुएं हैं बोतल, चमच, पैंसिल, दोस्त की नाक, टांग और चाबी, दूसरी सूची में लिखा है, आप क्या उपियोग करोगे, इस सूची में चित्र के माध्यम से बालिष्ट या उंगलियों को बताया गया ह आप इन दोनों में से किसी भी एक तरीके का प्रयोग कर सकते हैं, अब बागी की दो सूची में आपको लिखना है, मेरा अनमान और मेरा निशकर्श, तो आप किस चीज का उपियोग करेंगे, बालिष्ट या उंगलियों का, ये नापने के लिए कि ये वस्तुएं कितनी ल इसके बाद लिखा है, कक्शा के कमरे की दो दीवारों के बीच बीच की तूर की बागी आपको लिखना है, इसके बाद लिखा है अपने बिस्तर से शोचाले के बीच की दूरी और आखिर में लिखा हुआ है आपके कमरे के दो दीवारों के बीच की दूरी पाउं से आपका अनुमान क्या है और पाउं से आपका निशकर्ष क्या है इन रिक्त स्थानों में लिखिए आउ करी का भारी वस्तु पर सही का चिन लगाईए। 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 पहली बाल्टी पानी से भरी हुई है, जबकि दूसरी बाल्टी बिलकुल खाली है। इन दोनों में से कौन सी वाली भारी वस्तु है, उसमें रंग भरिये। सर, यहाँ पर दो वस्तुएं बनाई गई है। एक में गिलास है, और दूसरे में पीने के पानी की बोतल है, जो पानी से भरी हुई है। आपको भारी वस्तु में रंग भरना है। द, यहाँ पर दो चित्र दिख रहे हैं। एक है रजाई का, और दूसरा है तॉलिये का। आपको इन में से कौन सी भारी वस्तु है, उसमें रंग भरना है। घ, हलकी वस्तु में रंग भरिये। अ, यहाँ पर दो चित्र बने हैं। पहला एक नारियल का है, जिसमें पानी भरा हुआ है, और एक स्ट्रॉ लगा हुआ है। दूसरा चित्र एक नीम्भू का है, आपको हलकी वस्तु में रंग भरना है। बा, यहाँ पर दो चित्र बने हुए हैं। पहला चित्र एक गमले का है और दूसरा चित्र एक कप का है। इन दोनों में से जो हलकी वस्तू है उसमें रंग भरिये। सर, यहाँ पर दो चित्रों के माध्यम से दो गेंदें बताई गई हैं। पहली गेंद क्रिकेट की है और दूसरी गेंद बास्केट बॉल की आपको हलकी वस्तू में रंग भरना है। द, यहाँ पर दो टोकरियां दिख रही हैं। पहली टोकरी में काफी सबजियां भरी होई हैं जबकि दूसरी टोकरी बिलकुल खाली है। इन दोनों टोकरियों में से जो हलकी है उसमें रंग भरिये। आओ बात चीत करें। क, आप और आपके मित्र में से कौन भारी है? आप कैसे पता लगाएंगे? कक्षा में चर्चा कीजिये। ख, अपना वजन पता करिये। क्या आप बता सकते हैं कि आपका वजन आम तोर पर कहां मापा जाता है? प्रिष्ठ एक्यासी। आओ करें। क, बाल्टी को पानी से भर कर देखिये। अ, रिक्त स्थान जग पानी बाल्टी को भर देंगे। ब, रिक्त स्थान गिलास पानी बाल्टी को भर देंगे। स, रिक्त स्थान कटोरी पानी बाल्टी को भर देंगी। ख, पता लगाईए, अ, कितने प्याले या कप पानी से आपकी पानी की बोतल भरेगी, रिक्त स्थान में लिखिये ब, अब अपने मित्र की पानी की बोतल को उसी प्याले से भरिये, कितने प्याले पानी से बोतल भरेगी, रिक्त स्थान में लिखिये सर, किस बोतल में अधिक पानी आता है? रिक्त स्थान को भरिए दर, इसे दूसरी बोतल के साथ भी कीजिए किस बोतल में कम पानी आता है? रिक्त स्थान में लिखिए गर, जिसमें अधिक पानी आता है, उस पर गोला लगाईए यहाँ पर पांच अलग-अलग चित्रों में चीजों के सम्हू दिये गए हैं पहले चित्र में हैं एक बाल्टी और एक मग दूसरे चित्र में हैं एक चाय का कप और एक बड़ा गिलास तीसरे चित्र में दो अलग-अलग माप के या साइज के घड़े बनाए गए है और चौथे चित्र में एक कप तथा धर्मस दिखाया गया है पांचमें चित्र में एक पीने के पानी की बोतल बनाई गई है जिसमें पानी भरा हुआ है और उसके साथ है एक चाय की केतली आपको ये बताना है कि किस में अधिक पानी आता है और उस पर गोला लगाना है प्रिश्ट बयासी पानी हमारे ले बहुत उप्योगी है चर्चा कीजिए दिये गए कामूं के लिए आपको पानी के कितनी मात्रा के आवशक्ता होगी उस पर सही का चिन्ह लगाए कर इस पहले चित्र में दिखाया गया है एक बच्चा जो की मनजन या ब्रश कर रहा है उसे पानी से भरी बाल्टी की आवशक्ता होगी या फिर पानी से भरा मग ही काफी है इन दोनों में से जितने पानी की आवशक्ता होगी उस पर सही का चिन्ध लगाईए ख, इसमें एक चित्र बना हुआ है जिसमें एक बच्चा नहा रहा है लिखा है नहाने के लिए इसके समक्ष दो चित्र बने हुए हैं इनमें लिखा है पानी से भरी बाल्टी और पानी से भरी टंकी आपको चिन्ह लगाना है कि बच्चे को नहाने के लिए पानी से भरी बाल्टी की आवश्रक्ता होगी या पानी से भरी टंकी की गर इस चित्र में दो गिलास नीबू पानी बनाने के लिए वस्तोई दी गई है और समक्ष दो चित्र हैं पहला है पानी से भरे जग का और दूसरा चित्र है पानी से भरी बाल्टी का आपको ये ढूनना है कि दो गिलास नीबू पानी बनाने के लिए पानी से भरा जग ही काफी रहेगा या फिर पानी से भरी बाल्टी की आवशक्ता होगी सही विकल्प पर सही का चिन लगाईए घर इसमें चित्र के माध्यम से बताया गया है कि एक पौधे को पानी दिया जा रहा है एक पौधे को पानी देने के लिए उसके समक्ष दो चित्र बने हैं पानी से भरा मग और पानी से भरी बाल्टी सही का चिन लगा कर बताये कि एक पौधे को पानी देने के लिए कितने पानी की आवश्रक्ता होगी प्रिश्ट 83 परियोजना कार्य कर चर्चा कीजिए कि नहाने के लिए फववारे या बहते हुए नल के पानी की जगा बाल्टी में पानी लेकर नहाना क्यों आवशक है ख, रंगीन पटियों को फाड़िये और चिपकाईये जिससे पटि का एक हिस्सा छोटा और दूसरा हिस्सा लंबा हो जाए पटियां अलग-अलग आकार की होंगी यहाँ पर दो रिक्त स्थान है छोटी और लंबी पटी के लिए यहाँ पर लिखा है यह छोटी है और दूसरे स्थान पर लिखा है यह लंबी है छोटी वाले स्थान पर छोटी पटी लगाए और लंबी वाले स्थान पर लंबी पटी गर उन वस्तूं की सूची बनाईए जिने उठाना आसान है और जिने उठाना कथिन है यहाँ पर दो सूचियां दी गई है पहली में लिखा है उठाना आसान है और दूसरी सूची में लिखा है उठाना कथिन है जिन वस्तों को आप आसानी से उठा सकते हैं, उन्हें बाई ओर की सूची में लिखते जाईए तथा जिन्हें उठाना कठिन हैं, उन्हें दाई ओर की सूची में लिखिए घर, विभिन आकारों की बोतल, कटोरी और गिलास एकठे कीजिए अब देखिए कितने गिलास या कटोरी पानी से बोतल भर सकते हैं किस बरतन में अधिक पानी हो सकता है बच्चों से पूछें कि वे एक दिन में कितने गिलास पानी पीते हैं उनके आसपास बर्बाद हो रहे पानी के विशय में चर्चा करें और उन्हें जाग रुख करें अगर गिलास में पानी रह गया है तो भी क्या करेंगे? हम उसे फेक दें या पौधों में डाल दें पानी को बचाने के और क्या तरीके हैं? जैसे उप्योग में ना आने पर नल को बंद कर देना पानी में कोई कचरा नहीं डालना गंदा पानी बरबाद नहीं करना इसका उप्योग पौधों को पानी देने के लिए किया जा सकता है अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की गणित की ध्वनी पुस्तक आनंद में वाचन्स्वर वैभो श्रिवास्तव और मम्ता मलकानी तक्नीकी निर्देशन बटी लेंग लिंग्डो ध्वनियंकन मयंक कुमार निर्मान सहयोग मिनाक्षी कुकरेती निर्देशन एवं निर्मान विमलेश चोधरी तथा प्रस्तुति C-I-E-T-N-C-E-R-T नई दिल्ली, भारत